हारी यह बताओ येस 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 आपका प्रोग्लम सोल्व हो जाएगा है ना बैच स्टार्ट हो रहा है नाइन एम से 14 दिसंबर को है ना शुरुवाती बैच टुवेल्द का शुरुवाती बैच इस पर विशेश रुप से ध्यान दिया जाए तब आप लोग को ज्यान अच्छा से मिलेगा है ना चूंकि बक्त बहुत कम है जितना दम है लगा दो कुछ लोग को हम जगा रहे हैं कुछ लोग को परचार करके आप जगा दो अब है कि अभी हम आप लोग को बाइनोमियल समाप्त की है ना उसके बाद आप लोग का काना है कि पूरा dit differentiation से जो physics में यूज होता है integration differentiation का पूरा फर्मूला लिखा दिजिए हम आप लोग को लिखा देंगे लेकिन एक condition है कि तनीशा प्रिया अंसु यह सब ध्यान से देखो हाँ सुनील बाबु आप भी पढ़ने पर बैटा तु तो पढ़ेगा क्या रहे तो तो पढ़वे नहीं करता है कि यस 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 हम जानते हैं कि आप मेहनत करते हैं मेहनत करती हैं यह तो सही है इस लिए मेनस से समझ आगे कुछ कर पाईएगा आपका 11 फिट नहीं रहेगा तो कोई भी मप्रिशन और wen हिट नहीं रहेगा आप अगर आगे चलके जेनरल तयारी करते हैं या करती है हाँ हाँ करती है तुम बहुत तेज हो हम जानते हैं जड़ा सांतिस अगर करती हूँ या करती हैं तो आपको 11 का यूज बहुत ज़्याद एडवांस मैट्स आजकल जो भी कंप्रीशन का तयारी हो अच्छा से निकाल नहीं सकते हैं कोई भी कंप्रीशन अच्छा से निकाल नहीं सकते हैं कोई भी कंप्रीशन अच्छा से निकाल नहीं सकते हैं इसलिए आप लोग मेहनत जरूर करें अगर मेहनत नहीं किजिएगा तो आप कुछ ने कर पाईएगा इसलिए मेहनत करना बहुत जरूरी है अगर मेहनत नहीं किजिएगा तो आपको प्रोग्लम होगा हम देखे डिफ्रेंशियेशन का फर्मूला लिखा रहे हैं एक्स पर पावर एन का डिफ्रेंशियेशन यह इंटु एक्स पर पावर एन माइनस वन एपर पावर एक्स का डिफ्रेंशियेशन एपर पावर एक्स एपर पावर एक्स का to the base a का differentiation 1 by x into log a to the base e constant का differentiation 0 होता है root x का differentiation 1 by 2 root x जबकि sin x का differentiation cos x होता है cos x का differentiation minus sin x होता है 10 x का differentiation 6 square x होता है जड़ा इंग डाल लेते हैं 6 x का differentiation 6 x into tan x होता है cos x का differentiation minus cos x into cot x होता है जबकि cot x का differentiation minus cos x square x होता है sin inverse x का differentiation 1 by over root 1 minus x square होता है मैंनस 1 by over root 1 minus x square होता है 10 inverse x का differentiation 1 by 1 plus x square होता है bene इन्वर्स X का डिफ्रेंशियेशन माइनस 1 बाई 1 पलस X स्क्वाइर होता है सेक इन्वर्स X का डिफ्रेंशियेशन 1 बाई X ओभर रूट X स्क्वाइर माइनस 1 जबकि कॉसेक इन्वर्स X का डिफ्रेंशियेशन माइनस 1 बाई X ओभर रूट X स्क्वाइर माइनस 1 U इन्टो V का डिफ्रेंशियेशन U बाहर V का डिफ्रेंशियेशन V बाहर U का डिफ्रेंशियेशन U बाटा V का डिफ्रेंशियेशन V D U by D X minus U D V by D X by V square U into V into W का differentiation U V बाहर W का differentiation W V बाहर U का differentiation U W बाहर W का differentiation हम सुन रहे हैं आप लोग का सब बाच है ना? आप लोग बोल रहे हैं इतना हाँ पुछिए कोई दिकत नहीं इतना याद कैसे रहता? याँ इजे concentration जब तक आप concentration नहीं लगाईएगा तो कोई भी चेज आपका दिमाग में नहीं आएगा आप लोग 11-12 को गवाते हैं दो साल गवाईएगा तो अगला 20 साल पच्टाईएगा इसलिए दो साल को अच्छा से पढ़िए 20 साल अच्छा से रहिएगा आप लोग याद ये इतना practice है math जो होता है practice का चाहिएगा जब तक practice नहीं किजएगा तब तक नहीं आएगा मिस तनीसा तुम बहुत बोलती है राइट ना? हाँ रोशन पढ़ने पर ध्यान दो बेटा पढ़ने पर ध्यान दो इतना याद इतना याद इसलिए हो जाता है क्योंकि हम पढ़ाते रहते हैं तो याद होगा नै? इतना मेहनत कीए हैं मेहनत आपको पता चली रहा होगा कितना मेहनत कीए है सौंग भी चल रहा है और इधर पढ़ भी रहे हैं महित इसे महित बनाने में करते होंगे तो गलत बात है हम आप लोग को बारवर कहें फेर नहीं केर करिएगा तब एकजाम में सेयर कर पाईएगा इसलिए फेर करना हमारे हिसाब से बिलकुल गलत है नोट्स बनाएए जैसे पढ़ते रहते हैं इसी प्रकार से नोट्स बनाते जाएए और उसको रिभीजन करिएगा लिख-लिख के रिवीजन करिएगा तो और अच्छा मिलेगा इसलिए आप लोग क्या करते हैं रिभीजन आप जब फेर करते हैं तो कभी मोवाइल से गाना बजा देते हैं जिसके क हम आई-एस ही बनेंगे एक डीयम मतलई डीयम से पहले कुछ बर्क करना पड़ता है कुछ मेहनत करना पड़ता है 56 सब्जेक्ट खली कहने सोता है कहना और करने में आस्मान जमीन का फर्क होता है एक कौपी पर रूटिंग बनाना और उसको अपने लाइफ में लाइफ में जो है न इनिसियटिव करना अपने लाइफ में उसको फ्रेट कली रूप से जो होता है उसको करने में बहुत आस्मान जमीन का फर्क होता है यह कौपी पर लिख डेते हैं और इक जमीन पर उतारने में दिक्कत होता है आप लोग रोज रूटिंग बनाती है ना जब रूटिंग बनाती है तो रूटिंग सारा फेल हो जाता है इसलिए फेल से बचने के लिए आप लोग मेहनत किजिए हम यही का सकते इससे ज्यादा कुछ मेहनत इतना खामोसी से करो कि सफलता सोर मचाएगी सोर नहीं पुरा जोर लगा दो सफलता को पाने के लिए कि यस है चली लेखिया कि अब अब आज के लिए हैं तक